नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है आ, मेरे पास एक भाई का कमेंट आया था। तो उन भाई ने ये कहा था कि सर जब हम multimeter से कोई भी रेजिस्टेंस को चेक करते हैं तो वहाँ पर जब हम Beep वाले साइन पे उस रेजिस्टेंस को चेक करते हैं तो वहाँ पर रेजिस्टेंस भी शो करता है और Beep भी बोल रहा होता है, लेकिन हमें ये समझ में नहीं आता कि वो जो रेजिस्टेंस है वो शॉर्टिंग है या एक रेजिस्टेंस जो है अपनी वैल्यू दिखा रहा है। तो इसी के ऊपर मैंने ये वीडियो बनाया दोस्तों। जो हमारे नए भाई हैं और वो multimeter को थोड़ा कम चलाना चाहते जानते हैं तो वहाँ पर मैं उनको बताऊंगा कि multimeter से आप कैसे रेजिस्टेंस को चेक कर सकते हो। क्योंकि देखिए जो ohm का रेजिस्टेंस होता है वहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाता है कि ये रेजिस्टेंस ख़राब है या हमारी सही है। यहाँ पर देखिए multimeter को मैं कंटिन्यूटी के ऊपर रख देता हूँ, यानी कि जो Beep वाला साइन है हमारा उसके ऊपर रख देता हूँ। ये देखिए अब multimeter मैंने उसके ऊपर रख दिया। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखिए ये टेन ohm का रेजिस्टेंस है, यहाँ पर आर लिखा हुआ है यानी कि टेन ohm. आर जो होता है वो हमारा ओम्स होता है। अब देखिए मैं यहाँ पर टेन ohm का जब रेजिस्टेंस चेक करूंगा, अब देखिए यहाँ पर Beep भी बोल रहा है और हमारा टेन भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पर इसका मतलब ये है कि ये हमारा रेजिस्टेंस जो है वो टेन ohm का है। Beep भी बोलेगा और हमारा रेजिस्टेंस भी बोलेगा। अब यहाँ पर उन भाई का कहना ये था कि सर जब हम रेजिस्टेंस चेक कर रहे हैं तो ये रेजिस्टेंस शॉर्ट भी हो सकता है। देखिए जो शॉर्टिंग होता है उसका जो वो होता है हमारा multimeter किस तरीके से बताएगा। अब देखिए ये जो फ्यूज है, ये देखिए मैं आपको बिल्कुल पास से दिखाता हूँ, थोड़ा जूम कर देता हूँ इस पे फ्यूज पे। अब देखिए ये एक फ्यूज है। अब देखिए इस फ्यूज को जब मैं multimeter से चेक करूंगा, ये देखिए देख भी, देखो Beep भी बोल रहा है और वहां पर क्या लिखा आ रहा है जीरो जीरो, यानी कि ये कोई रेजिस्टेंस नहीं है, ये है एक फ्यूज वायर, यानी कि एक जंपर है। और जंपर को जब हम चेक करते हैं तो वहां पर जीरो जीरो लिखा आता है। अब देखिए Beep तो बोल रहा है, लेकिन Beep से क्या हुआ कि यहाँ पर जीरो लिखा हुआ है multimeter पे। इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा फ्यूज है ये सही है। और जब हम किसी रेजिस्टेंस को चेक करेंगे तो वहां पर Beep भी बोलेगा और ओम्स भी दिखाएगा। अब देखिए ये मेरे पास 120 ओम्स का रेजिस्टेंस है यानी कि आर। अब मैं इसको आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं सिंगल रेजिस्टेंस को चेक करता हूँ multimeter से। ये देखिए अब मैंने सिंगल रेजिस्टेंस को चेक करा तो यहाँ पर देखिए 119 ओम्स लिखा आ रहा है, लेकिन यहाँ पर अब बीप्स नहीं बोला। लेकिन Beep क्यों नहीं बोला वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए Beep इसलिए नहीं बोला क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस का वैल्यू है वो ज़्यादा हो गया, क्योंकि रेजिस्टेंस का वैल्यू जितना ज़्यादा होता चला जाएगा तो multimeter वहां पर Beep बोलना बंद कर देगा। अब देखिए ये हमारा 120 हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये छप्पन ohm का रेजिस्टेंस है, छप्पन आर लिखा हुआ है, छप्पन ओम्स का रेजिस्टेंस। मैं इसको भी आपको चेक करके दिखाता हूँ।
ये देखिए, ये मैंने इस पर multimeter लगाया, ये देखिए, अब देखिए यहाँ पर 55 ohm रेजिस्टेंस दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पर Beep बोल रहा है। Beep क्यों बोल रहा है? क्योंकि इसका रेजिस्टेंस कम हो गया और रेजिस्टेंस कम होने के कारण जो है हमारा multimeter वो Beep बोल रहा है। अब देखिए, अब आपको जो है जो ओम्स का रेजिस्टेंस होता है वो चेक करना है, लेकिन आप जो है multimeter से ये नहीं पता लगा पा रहे कि वो शॉर्टिंग है या नहीं है। तो आपको सिंपली क्या करना होगा, multimeter को यहाँ पर 200 की रेंज में रख देना होगा। ये देखिए, देखिए 200 की रेंज में आ गया, सीधा 200 की रेंज में रख दो। अगर 200 ohm से नीचे का नी, नीचे का रेजिस्टेंस है तो 200 ohm पे कर दो, और अगर 200 ohm से ज़्यादा का रेजिस्टेंस है तो 2000 पे कर दो। इस तरीके से ये 2000 पे आ गया। लेकिन अभी हमारे पास जो रेजिस्टेंस है वो 200 से नीचे की है सारी, तो हम 200 पे रख देंगे। अब देखिए यहाँ पर Beep नहीं बोलेगा। तो इससे क्या है, आप बहुत ही आसान तरीके से जो multimeter से रेजिस्टेंस चेक कर पाओगे और ये भी पता लगा पाओगे कि वो रेजिस्टेंस शॉर्टिंग है या नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस वही दिखाएगा जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है। अब देखिए ये टेन ohm का रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पर देखिए 10.5 ohm, यानी कि इस multimeter के अंदर जब हम ओम्स पे और Beep पे चेक करते हैं तो थोड़ा दो तीन पॉइंट का फर्क आ जाता है। अब देखिए यहाँ पर कोई Beep नहीं बोलेगा, यहाँ पर सीधा टेन ohm का रेजिस्टेंस दिखाएगा। और बहुत से भाई को ये दिक्कत ना हो, देखिए यहाँ पर जो पॉइंट दिखा रहा है तो multimeter में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, इसलिए पॉइंट दिखा रहा है, तो उसके लिए थोड़ा कंफ्यूज ना हो। अब देखिए ये छप्पन ohm का रेजिस्टेंस है, इसको मैं चेक करूंगा, ये भी बड़े प्यार से देखिए multimeter चेक कर देगा। ये देखिए छप्पन ohm का पूरा रेजिस्टेंस है, देखिए छप्पन पचपन पॉइंट नाइन के आसपास दिखा रहा है, यानी कि ये रेजिस्टेंस भी हमारा सही है। अगर आपको ओम्स का रेजिस्टेंस चेक करना होता है तो आप सिर्फ ओम्स पे चेक करें, कंटिन्यूटी पे सिर्फ आप क्या चेक कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। कंटिन्यूटी पे आपको एक तो एक तो आप फ्यूज चेक कर सकते हैं कंटिन्यूटी पे, और दूसरा जो है आप कोई वायर चेक करना चाहते हैं, जैसे हमारा वायर कोई कटा हुआ है उसको चेक करना है तो कंटिन्यूटी पे चेक करना कर सकते हैं। और जो हमारा स्पीकर है उसे भी चेक कर सकते हैं। लेकिन ये बात याद रखें कि जब आप स्पीकर को चेक करेंगे तो यहाँ पर ओम्स भी दिखाएगा और आपका जो Beep है वो भी बोलेगा, यानी कि 100 ohm से अगर नीचे नीचे का कोई भी रेजिस्टेंस होता है तो हमारा multimeter Beep भी बोलता है और जो हमारी रेजिस्टेंस है वो भी दिखाता है। तो जिन भाई का कमेंट था, अगर उनको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और जो बाकी हमारे सब्सक्राइबर भाई हैं उनको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन को जरूर दबाएं, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।